सब्सक्राइब किजिए Techzilla चैनल को और दबाएए इस बेल आइकॉन को सबसे पहले लेड़े स्ट इडियो देखने के लिए हाई फ्रेंड्स विल्कम टू टेक्जिला चैनल आज के उस तुलिमें मैं आपको बताने वाला हूँ तो विंडोस 10 PC में पासवर्ड पर्टक शेरिंग को कैसे टर्न आफ और टर्न आउन करते हैं कैसे अनेबल और डिसेवल करते हों मार्च किड़ो में देखेंगे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राब करें इसी तरह के इंटरस्टिंग विडोस देखने के लिए तो चले इस तो विडोस शुरू करते हैं बहुत ही सिंपल है तो उसके लिए आपको विंडोस सटिंग में जाना है विंडोस आई प्रेस करना है उसके बद आपको जाना है नेटवर्क एंट इंटरनेट में यहाँ पर आपको निच्चो अप्शन मिलेगा नेटवर्क एंट शेरिंग सेंटर इसको उपन करना है उसके बद आपको जाना है Change Advanced Sharing Settings में यहां पर आपको All Enter के सामने किलिक करना है यहां पर देखे Password Protect Sharing यहां पर Turn Off है आपको यहां पर Turn On Select करना है और Save This पर किलिक कर देना है फिर से आपको जाना है Change Advanced Sharing Settings में फिर से आपको All Enter के सामने किलिक करना है आप हैं पर देख सकते हैं Password Protect Sharing यहां पर Turn On यानि Unable हो चुका है तो अपर इस तरह से Windows 10 PC में Password Protect Sharing को Unable या Disable कर सकते हैं यानि Turn On या Turn Off कर सकते हैं तो उमीद कर साथ हैं तो सोटा सा इडियो अपको अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो लेक करिए शेयर करिए और सबस्क्राब करना ना भूले टेक्जिला चैनल को मिलते हैं नेक्ट्र